बोलो श्री Prannath प्यारे की जय। बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। पन्ना धाम की जय। सर्व सुंदर साथ की जय। आप सब सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान हे प्रियम प्राण धन राज रसिक आपके नूरी कोमल चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। एक सौ अट्ठावनवा दिन, वन फिफ्टी एट्थ डे, श्री बीतक साहब चर्चा। ब्रज रास में हम थे, हम ही थे जो ब्रज रास में थे, भी तीसरे आए इत, हम ही तीसरे ब्रह्मांड जागनी ब्रह्मांड में भी आए हैं। Shri Prannath ji Vani और सुंदर साथ जी ये हर बार हमारे प्यारे सुंदर साथ लगा देते हैं, कहाँ की बात हो रही है, क्या वो बना रहे हैं, उसका हिंट दे देते हैं। यहाँ पर ब्रज और रास बनाई गई है और एक पिक्चर में ब्रज और रास के दृश्य को समा देना, दोनों को इकट्ठे समा देना, ये धनी की मेहर नहीं तो और क्या है। आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी हमारे प्यारे गुप्त सुंदर साथ जी, बहुत कुछ बहुत प्यारी सेवा आप करते जा रहे हैं। ये देखिए सुंदर साथ जी, ये पूरा ब्रज का गाय, ये देखिए मटकी उठाए हुए दिखाई दे रही सुंदर साथ जी, ये देखिए ये मटकी उठाए हुए हम ही तो हैं ये ग्वाल बालिने। और ये देखिए यहाँ पर ये पशु पंखी और इस प्रकार के वहां पर कितने सुंदर सुंदर गांव, ये आपस में बात करते हुए ग्वाले, अति अति सुंदर पूरी ब्रज को लगता है उकेर कर रख दिया हो यहाँ पे, अति सुंदर सेवा। अब आइए रास में चलते हैं। ये देखिए इधर सखियां बैठी वाद्य यंत्र भी लेकर बैठी हैं, ये भोजन भी है साथ में, ये मोर भी हैं, कितनी सुंदर रास बनाने का इधर अति अति सुंदर। ये देखिए हम सखियां, ये अनेक प्रकार के रंग, और ये तो नृत्य करने को, रास की रामत करने को तैयार खड़ी सखियां, अति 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 सुंदर। चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। ये भी एक खेल, एक रामत बनती जा रही है। थंबनेल को बनाने की एक सखी कर रही है और हम पहचानने की कर रहे हैं कि क्या क्या आपने इनके अंदर समा दिया है। सुंदर साथ जी एक दिन सारे थंबनेल्स को इकट्ठा कर लेंगे और फिर देखेंगे कि कौन-कौन से प्रसंग में ये थंबनेल बनाया गया था। आइए चलते हैं। अति अति सुंदर वाणी गायन, हर एक सेवा अपने आप में पूर्ण लगती है। सुंदर साथ जी वाणी गायन लेकर आते हैं सुंदर साथ, तो उनमें भी इतनी मिठास होती है कि क्या कहा जाए। सुबह का पूरा दिन आप उस दिन का पूरा दिन मीठा कर देते हैं। शकुंतला दीदी आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रेम प्रणाम जी। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री पन्ना धाम की जय। आप सब सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान युगल पिया धाम धनी के नूरी चरण कमल में कोटि कोटि प्रेम प्रणाम गर्दै आज मैं श्रृंगार ग्रंथ से प्रकरण चौध से वाणी भाव राख्न गइरहेछु। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। देखो नैना नूर जमाल जो रूहों पर सन कुल, देखो नैना नूर जमाल जो रूहों पर सन कुल, अरवा होए जो अरस की, अरवा होए जो अरस की, सो जिन जाओ किन भूल। देखो नैना नूर जमाल, गुण नैनों के क्यों कहो, रस भरे रंगीले, गुण नैनों के क्यों कहो, रस भरे रंगीले, मीठे लगे माँ रो रते, मीठे लगे माँ रो रते, अति सुंदर अल बेले, अति सुंदर अलबेले। देखो नैना नूर जमाल, नैनों की गति क्यों कहूँ, गुणवंते गंभीर, नैनों की गति क्यों कहूँ, गुणवंते गंभीर, चल चपल ऐसे लगे, चंचल चपल ऐसे लगे, सालत सकल शरीर, सालत सकल शरीर, देखो नैना नूर जमाल, कही गुण महामत मोमिनो, नैन रस भरे मासु के, कही गुण महामत मोमिनो, नैन रस भरे मासु के, अपार गुना गिनती मीने, अपार गुना गिनती मीने, क्यों करावे ए, देखो नैना नूर जमाल, जो रूहों पर सनकुल, अरवा होए जो अरस की, अरवा होए जो अरस की, सो जिन जाओ खिन बोल, देखो नैना नूर जमाल, देखो नैना नूर जमाल। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी शकुंतला दीदी, अति मीठा, बिल्कुल आप ही की तरह जितनी मीठी आप सखी हैं उतना ही मीठा देखो नैना नूर जमाल। सुंदर साथ जी, आपको पता है ये स्वामी जी का फेवरेट ये किरंतन है। मैं अभी इस बार गई तो मुझे पता लगा, जब रंजीत जी ने कहा आत्मन को स्वामी जी के सामने गाना, तो देखो नैना नूर जमाल गाना उनको बहुत अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता होगा? क्योंकि वो खुद उनके नैनों में खोए रहते हैं, इसीलिए उनको अच्छा लगता है। बहुत सुंदर, आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी, सतगुरु की वो याद दिलाने के लिए आज और धनी के नैनों की याद दिलाने के लिए प्रणाम जी, प्रणाम जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
सुंदर साथ जी, आइए चलते हैं श्री बीतक साहब के अति सुंदर प्रसंग की ओर। उसके पहले मैं एक दो अनाउंसमेंट्स करना चाहती हूँ। आज की शाम की क्लास किसी कारणवश नहीं हो पाएगी, उसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ सुंदर साथ जी। और एक बहुत सुंदर जो सेवा हुई है मैं उसको भी आपके सामने लेकर आना चाहती हूँ, बस एक मिनट लगेगा। और आज बहुत सुंदर एक प्रेजेंटेशन होने वाला है श्री बीतक साहब और सिंधी के बीच में, अति सुंदर प्रेजेंटेशन जो हमारी बहुत प्यारी सुंदर साथ करने वाली हैं। आपको पता है ये थंबनेल भी हमारे उन्हीं सुंदर साथ जी ने बनाया, ये कवर पिक्चर, जिन्होंने लोगो डिजाइन किया है और जिन्होंने एफबी पेज का भी बनाया है, वो वही उन्होंने एफबी ग्रुप का भी बहुत प्यारे सुंदर साथ जी ने ये डिजाइन किया। जितने प्यारे वो सुंदर साथ हैं उतना प्यारा उन्होंने डिजाइन किया। अति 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 सुंदर। हम भी इन सुंदर साथ में शामिल हों जो कि रोज चितवन किया करते हैं और इस ज्योति को अपने अंदर महसूस किया करते हैं और अपने पिया की बैठक की अनुभूति किया करते हैं। तो Shri Prannath Ji Vani पेज नहीं, ग्रुप बनकर तैयार हो चुका है और आप देख पा रहे हैं अभी तक हमारे 308 सुंदर साथ उनको ज्वाइन भी कर चुके हैं। और इसमें ना केवल हमारी Shri Prannath Ji Vani की पोस्ट्स आती हैं बल्कि और सुंदर साथ भी, जैसे अभिषेक चौहान जी ने की है, और सुंदर साथ भी इनमें पोस्ट डाल सकते हैं। उनको सिलेक्ट करके हमारे मॉडरेटर और एडमिन सुंदर साथ जी उनको अप्रूव करेंगे, उसके बाद वो जा सकती हैं। और आप देख सकते हैं हमारा नया क्विज श्री बीतक साहब प्रश्नोत्तरी का, रूबी वर्मा जी की अति सुंदर सेवा हमेशा की तरह, और अंगना जी द्वारा बनाई हुई पेंटिंग। हमारे बच्चे बहुत सुंदर, सारे बच्चे बहुत सुंदर पेंटिंग्स बना रहे हैं। बहुत जल्दी आपके सामने सबका भी दिखाया जाएगा। और ये देखिए सेवा वैकेंसी एक निकली थी कल ही सुंदर साथ जी, जो जो सुन पा रहे हो, यदि वो यूट्यूब के रील्स या फिर शॉर्ट्स बना सकते, छोटे वीडियोस, एफबी रील्स या यूट्यूब शॉर्ट्स बनाने की सेवा में इंटरेस्टेड सुंदर साथ हो तो उनके लिए जागनी सेवा वैकेंसी निकली है। कृपया जरूर जरूर बताइएगा यदि आप अपनी सेवाएं प्रदान करना चाहते हैं। इस प्रकार और बहुत सारी पोस्ट्स ये प्रवीण भाई जी के द्वारा की गई और सुंदर साथ बहुत सुंदर सुंदर उनमें कमेंट्स भी दे रहे हैं। ये देखिए नोटिस बोर्ड, ये भी बहुत सुंदर चौपाई, इस प्रकार की स्वामी जी की भी एक पोस्ट रोज की जाती है इसमें। तो हर इंफॉर्मेशन आपको यहाँ मिलेगी, ना केवल Shri Prannath Ji Vani की बल्कि आसपास भी जो जो सुंदर साथ इसमें जो इंफॉर्मेशन डालना चाहेंगे, we will approve that if it's worth. आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी, और कमलेश भाई जी के चरणों में इसका कार्यभार संभालने की सेवा के लिए भी कोटि कोटि प्रणाम। उस दिन मैं लिखने लगी, थोड़ा सा मुझे लगा कि कमलेश भाई जी की सेवाओं को थोड़ा सा, अ, लेखन में डाल पाऊं। I could not do that सुंदर साथ जी, मेरी लेखनी उस लायक नहीं है कि मैं इस भाई की सेवाओं को उसमें डाल पाऊं, क्योंकि हर सेवा के अंदर जो छुपा हुआ है ना, वो ये कमलेश भाई हैं, वो ये शांता जी हैं। इनकी सेवाओं को लिखने में डाला नहीं जा सकता, उसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ। तो पीछे छुपे हुए इन सुंदर साथ के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम करना चाहूंगी। आज श्री बीतक साहब पंद्रह मिनट पहले समापन किया जाएगा, तो आज मुझे कृपया याद दिला दीजिएगा सुंदर साथ जी। प्रणाम जी। आइए चलते हैं श्री बीतक साहब की ओर। बहुत सुंदर हमारे स्वामी जी के चरणों में तो इतने नमन करने चाहिए, इतने कि पूरा जीवन निकल जाए और वो नमन खत्म ना हो। इतना सुंदर महामती जी की वाणी, इतनी प्यारी महामती जी की वाणी, कैसे कैसे कष्ट उन्होंने सहे इस वाणी के लिए, हम तक पहुंचाने के लिए, और आगे परमहंस और सतगुरु कितने कष्ट सह रहे हैं हमारे अंदर उड़ेलने के लिए, हमें जगाने के लिए। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे, भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो। श्री महामती कहिए साथ जी, भया चर्चा का वखत, अब तुम सुनियो चित्त दे, लाल आगे आगे बैठे इन तखत, लाल आगे आगे बैठे तखत। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। तब गोवर्धन ने कहा, किनको कहा, किनकी बात हो रही है? भगवान रेवादास उपाध्याय की बात हो रही है। तब गोवर्धन ने कहा, क्या मोहरों के पीछे ये पड़े हुए हो, क्यों लालच कर रहे हो यहाँ के धन का, कितनी पालोगे, अलौकिक धन मांग लो, ईमान का धन इनसे मांग लो, ऐसा धन मांग लो कि ईमान पक्का हो जाए। तब गोवर्धन ने कहा, करो इन स्वरूप की पहचान, मांगो अलौकिक इनसे, तुमको दे ईमान। सुंदर साथ जी बताएंगे ये गोवर्धन जी कौन है जो इतना प्यारा सिखापन दे रहे हैं, कौन है ये गोवर्धन जी? जी किन्हीं सुंदर साथ जी को याद है ये गोवर्धन जी कौन है?
अरे वाह, बहुत सुंदर। अरे वाह, अनीता त्यागी दीदी प्रणाम जी।
प्रेम प्रणाम दीदी। गोवर्धन भाई वो हैं जो सूरत में मिले थे और उन्होंने ना सारा कार्यभार अपने ऊपर वो ले लिया था, खर्चे खर्चे करने की जिम्मेदारी, सेवा की जिम्मेदारी। और वैसे भी महाराज महाराज ठाकुर जी के भाई ही हैं वो।
अरे वाह, ये मेहराज ठाकुर जी के भाई ही हैं। आइए पूछ लेते हैं सुंदर साथ से। पहली बात तो बिल्कुल परफेक्ट बताई आपने, वही वही ये सुंदर साथ हैं जिन्होंने सारा कार्यभार अपने ऊपर ले लिया था। कुसुम आंटी प्रणाम जी।
ये गो, ये उनके भाई नहीं है, ये और सुंदर साथ है जो अब्बासी मंदिर से आए थे, अपनी धन संपत्ति लेकर सूरत में आकर श्री जी को मिले थे।
जी बहुत सुंदर, अति सुंदर। अभी बताएँगी किरण खुराना दीदी, समाप्त करके बताएँगे पूरा। जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। ये गोवर्धन भट्ट हैं जो अब्बासी बंदर से आए थे, सूरत में आए तो इन्होंने सब सुंदर साथ का और श्री जी का खर्चा अपने ऊपर उसका भार ले लिया था। और गोवर्धन भाई जो उनके मेहराज जी के भाई थे वो तो सन 1700 ईस्वी सन में 1700 में ही धाम चले गए थे। तो ये गोवर्धन भाई दूसरे हैं।
जी बहुत सुंदर, अति सुंदर। बस ईसवी सन की जगह विक्रम संवत 1700 में उन्होंने अपना नश्वर तन को त्याग कर दिया था गोवर्धन ठाकुर जी ने। और ये हैं गोवर्धन, अ, गोवर्धन भाई हैं ये, जो कि सारा खर्चा सुंदर साथ जी राजा राम झांझन भाई ने उठाया था। उनके पहले गोवर्धन भाई ने भी ये प्रण लिया कि पूरे सुंदर साथ जी का खर्चा मैं करूँगा। ये वो गोवर्धन भाई प्रबोध रहे हैं, ऐसा नहीं है कि खाली शब्द है उनके पास, सेवा में भी पूरे तत्पर। और इनके लिए आया भी था सुंदर साथ जी, I think तन और धन आया था इनके लिए। बहुत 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 सुंदर। एक एक सुंदर साथ जिन्होंने विशेष सेवाएँ की हैं उनको जरूर याद करते जाना है। अब्बासी बंदर से आए, सूरत में आकर मिले और इन्होंने पूरा खर्चा वहन किया सुंदर साथ की सेवा का। मांगो अलौकिक इनसे, क्योंकि उन्होंने श्री जी की पहचान कर ली है। श्री जी की पहचान किए बिना थोड़ी ना ऐसी सेवा करी जा सकती है, वो भी दिल से और वो भी विशेषण के साथ। अगर कोई कुछ पाने की इच्छा से करता है ना, आज सोचिए आज ये घटित हो रहा है, अभी ये घटित हो रहा है और हम वो सुंदर साथ हैं। यदि हमारे दिल में कुछ पाने की इच्छा है, कुछ लौकिक पाने की इच्छा से हम सेवा कर रहे हैं, तो हमारे साथ ये विशेषण लग चुका होता। अभी हमें पता नहीं है कि बीतक बाद में लिखी जाएगी। इन सुंदर साथ को पता नहीं था कि लालदास जी बाद में हमारी बीतक लिखने वाले हैं। ऐसे ही हमें भी पता नहीं है कि हमारी बीतक लिखी जाएगी और हमारे साथ विशेषण क्या जुड़ने वाला है, हमें भी पता नहीं है, क्योंकि एक एक बात पिया के दिल पर लिखी जा चुकी है सुंदर साथ जी। और आज हम सुंदर साथ के साथ क्या-क्या विशेषण लग रहे हैं, इन सुंदर साथ को भी नहीं पता था ये लगेगा हमारे साथ, पर निस्वार्थ भाव से वो करते जा रहे थे, करते जा रहे थे। और श्री जी ने कितनी सुंदर शोभा हर सखी की चौथे चरण में और कभी-कभी अब तीसरे चरण में भी, कभी-कभी दोनों चरण भर दिए उनकी शोभाओं से कि ऐसे सेवा की है इन्होंने। तो अगर हम कहते हैं ना कि हम सेवा कर रहे हैं, कहाँ पता लग रहा है दिल में क्या चल रहा है, पिया को सब पता है सुंदर साथ जी। और ध्यान दीजिएगा कि वो कैमरा हर समय ऑन नहीं है, हमारे दिल में ऑन है, दिल में बैठे हैं और उनकी जो नजरें हैं ना, उनकी नजरों के तले हम बैठे हैं। इससे बड़ा कैमरा और कौन सा हो सकता है? उसकी कोई गवाही या उसका कोई प्रमाण हमें चाहिए सुंदर साथ जी? तो सोच समझ के सेवा भी करें तो पूरा दिल देकर करें, ऐसे करें कि हैरान रह जाएं सुंदर साथ की सेवा ऐसे भी हो सकती है। अपने सारे माया के कार्य किसी ने घर नहीं छोड़ा है सुंदर साथ जी। अभी भी जो सेवा कर रहे हैं, जो जूम में भी सेवा कर रहे हैं, घर किसी ने नहीं छोड़ा, ना किसी को कहा गया। हमेशा यही कहा जाता है अपने कार्य करने के बाद जब आपको समय मिले आप तब कीजिएगा। पर सुंदर साथ कहाँ से समय चुराते हैं, कार्य करते करते झोंक के सेवा करते हैं, हैरान रह जाते हैं हम सुंदर साथ कि क्या आपको भी 24 घंटे ही दिए हैं Rajji ने, हमारे तो पता नहीं कहाँ चले जाते हैं, आप कहाँ से समय लेकर आते हो। कहते हैं धन तो तुम्हें कहीं से भी मिल जाएगा भगवान दास, किंतु तुम इनके वास्तविक स्वरूप की पहचान करो और इनसे आध्यात्मिक संपदा मांगो। ये सिखापन बहुत बड़ा हमें दिया गया है। हम सामने मुंह खोल खोल के मांगते हैं, पन्ना जी जाएं या अपने मंदिर में, घर के मंदिर में, शहर के मंदिर में भी ना भी मुंह खोलें तो अंदर से आवाज आ रही होती है कि पिया माया की इस मुश्किल को ठीक कर देना। नहीं सुंदर साथ जी, मांगनी है आध्यात्मिक संपदा मांगिए, कम से कम कुछ सीढ़ियां तो ऊपर चढ़ जाएंगे हम। ये तुम्हारे अंदर एक पर ब्रह्म के प्रति निष्ठा पैदा कर सकते हैं। ये भी अपने अंदर से नहीं आ सकती सुंदर साथ जी, ये निष्ठा भी अपने अंदर से पैदा नहीं होती, ये भी पिया ही पैदा कर सकते हैं। जो आज हम बढ़ते जा रहे हैं ना धनी की तरफ, आज वही करना था कि हमारी स्थिति कहाँ से कहाँ और कैसे पहुंच रही है, ये धनी ने वाणी में लिखा हुआ है सुंदर साथ जी, पर शायद उसका समय नहीं आया, आज नहीं हो पाएगा, पर किसी और दिन जरूर करेंगे, क्योंकि हर सुंदर साथ को शाबाश है, हर सुंदर साथ पैट your back सुंदर साथ जी, कि कभी-कभी शाबाशी भी देनी चाहिए कि वेरी गुड जीव, जो तुम इसकी पार ब्रह्म की तरफ, पिया जी की तरफ, धनी जी की तरफ खींचे चले जा रहे हो। और सुंदर साथ जी नोटिस कीजिएगा, एक दिन में नहीं होता कि इधर से पौधा उखाड़ा, इधरों पुटना ते इधर लाना, एक उसमें प्रोसेस होता है। इधर से निकाला है तो जड़ों को कितनी दर्द होती है सुंदर साथ जी, और उसके बाद हमें दिखता है कि इधर रोप दिया है, दिखता है कि रोप दिया है, पर उसको अपनी जड़ें फैलाने में कई बार महीनों लग जाते हैं। ये प्रोसेस होता है सुंदर साथ जी। But we are so fortunate कि हम उस प्रोसेस के भाग बन चुके हैं। धीरे धीरे पिया की ओर अग्रसर होते जा रहे हैं। ये बधाई की बात है सुंदर साथ जी। तो निष्ठा धनी ने हमारे अंदर, ईमान दृढ़ पिया ने हमारे अंदर ईमान का पौधा भी लगा दिया और धीरे धीरे लहलहाने लगा है, क्योंकि उसने जड़ें दिल में फैला दी हैं। आप सुंदर साथ जी, ये पिया वाणी में लिखते हैं, जरूर एक दिन उनका मंथन करेंगे, बहुत खुशी होगी कि हाँ मैं बढ़ती जा रही हूँ, मेरी आत्म पिया की ओर बढ़ती जा रही है। और एक दिन में नहीं होता सुंदर साथ जी, जीव टल होसी आत्म, ऐसा नहीं होता, एक ही मिनट में नहीं होता ये, इसमें कई बार महीनों कई बार सालों लग जाते हैं, कोई दिनों में कोई पलों में पार कर सकता है उसको। जैसे जैसे आप नोटिस कीजिएगा सुंदर साथ जी, जैसे जैसे जीव टल होसी आत्म होता चला जाता है धीरे धीरे, जितनी परसेंटेज, सपोज फाइव परसेंट पहले तो नेगेटिव में जा रहा था सुंदर साथ जी, और नीचे और नीचे गिरता जा रहा था, एवरी जन्म एवरी बर्थ में नीचे ही जाता जा रहा था, गर्त में गिरता जा रहा था। पर अब पहले तो जीरो पर लेकर आए पिया, उसके बाद पॉजिटिविटी में आने शुरू हो चुके हैं। पांच परसेंट ही सही, दस कोई सत्तर कोई नब्बे परसेंट, पता नहीं किसकी परसेंटेज कितनी है, ये तो धनी जानते हैं और, और कोई नहीं जानता सुंदर साथ जी। जैसे जैसे फाइव परसेंट भी अगर जीव माया की ओर से मुड़ा है ना, आप देखिएगा, नोटिस कीजिएगा, क्योंकि हर सुंदर साथ का मुड़ना शुरू हो गया है। जो रोज सुनते हैं उनको पिया पीछे रहने दे ही नहीं सकते। पांच परसेंट जीव आत्म टल होसी आत्म होना शुरू हुआ है, अगर उसकी नजर, आत्म की नजर जीव से हटके उतनी पर आत्म की ओर होनी शुरू हुई है। जैसे जैसे जीव की स्थिति बदलती है, उधर आत्म भी उतनी परसेंटेज पर आत्म की ओर मुड़ने लगती है, यानी कि उसकी नजर उतने परसेंट जीव से हटके परात्म की ओर होने लगती है। और उतनी उतनी, आपने कभी नोट किया है कि उस सुंदर साथ के दिल में वो बात आई, तुरंत मेरे दिल में कैसे आई, एक दिली ये कैसे होने लगी? पूरा दिन नहीं होती है वो एक दिली, कोई कोई क्षण आते हैं जब होती है, उतना परसेंटेज एक दिली का बढ़ता चला जाता है जितना परसेंटेज जीव टल होसी आत्म होता चला जाता है। तभी तो सारे सुंदर साथ के हृदय में जो जो चल रहा है वो धीरे धीरे हमारे दिल के तार उनसे जुड़ने लगते हैं और पता लगने लग जाता है, क्योंकि उनकी भी जीव टल होसी आत्म हो रहा है और हमारा भी हो रहा है, उतनी उतनी एक दिली यहाँ बढ़ती जा रही है सुंदर साथ जी। अब तब अरज करी भगवान ने, कोई ना कोई प्रबोधता है जरूर। यहाँ गोवर्धन भाई ने प्रबोध किया, प्रबोध करने के बाद उनके समझाने के बाद कि मांग लो इनसे, अलौकिक मांग लो कुछ। तब अरज करी भगवान ने, लगा दो कदम उनके दोनों चरणों में गिर पड़े, उनके चरणों में लगे, पर आत्म पहचान के जगाओ मेरी आत्म। श्री जी भगवान दास जी श्री जी के चरणों में गिर पड़े और प्रार्थना करते हुए कहने लगे कि आप मेरी पर आत्म को पहचान कर मेरी आत्मा को जागृत कीजिए। मेरी परात्म वहां बैठी है तो उसकी प्रतिबिंब स्वरूपा आत्मा जो मेरे अंदर है उनको आप जागृत कीजिए। तब चार सुकन चलते कहे। अब क्या कहा श्री जी ने उनसे, कुछ बातें, चार शब्द, चार वचन, चार सुकन उनसे कहे। याद करो निज धाम, जमुना ताल घाट की और अक्षर मुकाम। कहते हैं भगवान दास हद बेहद और अक्षर धाम से परे निज धाम को याद करो, उस परम धाम को याद करो जिसमें जमुना ताल घाट पुखराज पहाड़ से निकलकर दूध से भी उज्जवल। ये शब्द तो बड़ी बार सुने हैं हमने, पर जमुना जी को इतनी उज्जवलता कभी हमने अनुभूति की है सुंदर साथ जी उनकी? दूध से ज्यादा उज्जवल, इतनी, इतना प्रकाश उनमें से निकल रहा है सुंदर साथ जी, आंखें नहीं खुलती हैं। यहाँ की आंखों से देखने का भी प्रयत्न करें, यहाँ के नेत्र सहन नहीं कर पाते हैं, खिंच जाती हैं आंखें। आत्म दृष्टि से भी जाओ, इतने दिनों बाद पहली बार जब आत्म दृष्टि वहां पे पहुंचती है, भावलीनता में ही सही, ऐसे लगता है कि आंखें खोलना मुश्किल हो गया है जमुना जी के सामने। इतनी प्रकाश की तरंगे उनमें से बह रही होती हैं, उनकी लहरें तो बहती हैं, तरंगें भी बहती हैं। और कहते हैं कि जमुना जी का प्रतिबिंब आकाश तक जाता है, आकाश पे पड़ता है, ऊपर नजर करके देखिएगा ऊपर भी जमुना जी बहती हुई दिखाई देंगी। ऐसा है हमारा परम धाम। हम सखियां नीचे जमुना जी में झीलना कर रही होती हैं, दर्पण जमुना जी बन जाती हैं, उनमें देखिए आकाश भी दर्पण होता है, उनमें भी देखिए बिल्कुल पास आके कहता है कि सखी देख लो अपना मुख मेरे अंदर, देखो कितनी प्यारी तुम दिखाई दे रही हो। और जमुना जी की लहरें हिलोरे लेते हुए कितनी सुंदर दिखाई देती हैं, और पिया के साथ जब हम जमुना जी में जाते हैं, आज भी तो पाट घाट ही जाना था, उनकी जगह पे हम खेल देखने आ गए हैं। आज का प्लान्ड विजिट तो हमारा पाट घाट का था, ये तो सुंदर साथ जी, और ये विजिट तो पिया ने कब से प्लान कर रखा था अपने हृदय में कि आज पाट घाट के दिन ही इनको लेकर जाऊंगा और खेल में लेकर जाऊंगा। कौन से घाट पे आके बैठ गए सुंदर साथ जी, कौन से घाट पे आज बैठना था। एक पाट डाल दिया बीच में और उस पाट में पर्दा लगा दिया सुंदर साथ जी माया का। कहाँ पाट घाट पर बैठकर पिया के संग अटखेलियां कर रहे होते और कहाँ ये माया की लहरों में अटखेलियां करने लग गए हम आके, हो गए इन दुखों की लहरों में। कहाँ उस सुख की जमुना जी में गोते लगा रहे होते और आनंद ले रहे होते अपनी सखियों के साथ, और आज यहाँ अपनी सखियों को देख के राजी नहीं है हम। ये ऐसी लहरें हैं, ये ऐसी विष भरी लहरों में कहाँ से आ गए, क्योंकि ये मास्टर प्लानिंग भी कब से की हुई है। जमुना जी में तो झीलते थे पर कभी ये नहीं पता था कि ये मेरे पिया के हृदय से निकली हुई जमुना जी है, ये भी मेरे धनी का स्वरूप है। ये कभी नहीं पता था कि परम धाम का जर्रा जर्रा बनकर पिया हमें रिझाया करते हैं, ये कभी नहीं पता था। वो बताने आए हैं। और सोचिए जाकर जब हम पाट घाट जाएंगे, समय होगा, क्योंकि वहां तो वही क्षण चल रहा है अभी भी जो क्षण पहले था। हमारे बिना समय बीत कैसे सकता है वहां पे सुंदर साथ जी? रूहों के बिना वहां एक क्षण आगे नहीं जा सकता। वृक्ष भी इंतजार करते हुए, कोई वृक्ष नहीं लहलहाता हमारे बिना सुंदर साथ जी। जमुना जी नहीं चलती हमारे बिना, सब ठहरा दिया पिया ने हमारी तरह से ही। मुझे ऐसा लगता है, हो सकता है ये गलत भी हो सकता है सुंदर साथ जी, पर मुझे ऐसा लगता है कि मेरे बिना एक पत्ता कैसे लहलाए, लहलहाएगा। किसको रिझा रहे हो पिया आप पत्ता बनकर वहां पर। बहुत सुंदर जमुना जी, दूध से भी उज्जवल, उसको अपनी नजरों में लेकर देखिए। जमुना जी के एक बूंद में से निकलने का दिल नहीं करेगा। और मिश्री से भी मीठे जल वाली, मिश्री से भी मीठी ये वाणी, मिश्री से भी मीठी वो जमुना जी, और मिश्री से मीठी ही उसका याद करा रही हैं कि देखो कहाँ जाना था रूहो, उस पल को याद करो, मूल मिलावे को याद करो, इश्क रब्द को याद करो, बस उन्हीं बातों में खोई रहो तो इस माया में कहाँ से दिल लगेगा सुंदर साथ जी। तब ये रत्न जड़ित ये जो घर बनाए हमने, पूरी माया जोड़ रहे हैं ना, उठ उठ के खाने को दौड़ेंगे कि क्या इकट्ठा कर रहे हो, किनकी तरह सुंदर साथ जी? भगवान रेवादास जी की तरह। क्या क्या इकट्ठा कर रहे हो, मांग लो कुछ अलौकिक मांग लो उनसे। ताल हौज कौसर ताल, जमुना भी ताल, हौज कौसर भी ताल, घाट की और अक्षर मुकाम। कहते हैं ये हीरे के बने हुए हौज कौसर ताल में जाकर गिर जाती हैं। एक हीरे से बना हुआ, एक नग से बना पुखराज पहाड़ कैसे हो सकता है इतना इत, क्योंकि कोई बनाता नहीं है सुंदर साथ जी उसको। वस्त्रों को भी कोई उनमें कशीदाकारी करता नहीं है, वो पिया के अंगों की शोभा है वस्त्र और आभूषण भी। तो सोचिए पुखराज पहाड़ क्या है फिर, जिनमें से जमुना जी निकलती हैं और हौज कौसर ताल में जाकर गिर जाती हैं। एक हीरे से बने हुए उसमें इतनी मीनाकारी, इतने थंब, एक एक थंब में रंग महल समा जाए। इस प्रकार कितना बड़ा, कितना विशाल हमारा परम धाम, और हम यहाँ घर विशाल बनाने की सोचते हैं और उसकी कभी चितवन नहीं करते। एक बार पुखराज पहाड़ की चितवन, एक बार रंग महल की चितवन, मूल मिलावे की ही करके देखिएगा, यहाँ का घर कभी छोटा प्रतीत नहीं होगा, क्योंकि दिल इतना बड़ा हो जाएगा, उसकी विशालता को समाने के लिए दिल को बड़ा होना पड़ेगा। सुंदर साथ जी, ये जो छोटे छोटे से दिल हमने कर रखे हैं ना अभी, इन्होंने कुछ कह दिया हमें बुरा लग गया, हमने ऐसे कर दिया, ये ऐसे हो गया वैसे, चितवन करके एक, एक लाभ नहीं होता है उसका। चाहे धनी की शोभा अभी दिखाई देती है या नजर में आती है या नहीं, पर दिल की विशालता बढ़ती चली जाती है, बढ़ती चली जाती है, और स्वयं को पता नहीं लगता कि कहाँ तो ये नेगेटिव अकाउंट में रहा करता था, आज इतनी विशालता बढ़ गई कि कोई कुछ भी आकर कह देता है हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि धुन एक धनी की लगी हुई है। सुंदर साथ जी, धनी धुन जिसको लग जाए ना उसको कुछ पता नहीं लगता उसके बाद। और ये इसके साइड इफेक्ट्स हैं, पॉजिटिव साइड इफेक्ट्स होते हैं चितवन के, इसके, इसका कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। आपकी विचारधारा बदलनी शुरू हो जाएगी, आपका दिल इतना विशाल हो जाएगा कि वसुधैव कुटुंबकम की वो अपने अंदर समा पाएगा कि ना केवल सुंदर साथ, पूरी पृथ्वी मेरा परिवार है, किसी के लिए कोई कटु शब्द मुझे नहीं निकालना। मूल मिलावे की विशालता की चितवन करके देखिए, मेरे धनी के हृदय की चितवन करके देखिए, आपका हृदय गारंटीड विशाल हो जाएगा। वो तो उनके आने की आहट तो सुनाई देगी ही, पर जहां वो बैठते हैं सुंदर साथ जी, क्या वो मूल मिलावा नहीं बन जाता होगा? जहां पिया है वही खिलवत खाना है।
स्वामी जी ने बहुत सुंदर श्री सिंधी की, श्री खिलवत की स्टार्टिंग में उन्होंने लिखा हुआ है, खिलवत कहते किसको हैं, जहां मेरे धनी की बैठक होती है उसको खिलवत कहते हैं। और आज काल माया में हर ब्रह्मांगना का दिल खिलवत बनाने का अधिकार ब्रह्मांगना को है कि साक्षात पिया उसको दिखाई दें, वो तो बनाकर बैठे हैं, हमें भी अधिकार है कि उस खिलवत खाने में प्रवेश करें अपने ही हृदय में सुंदर साथ जी, और उनके दर्शन कर लें। ये वो खिलवत खाना है, तो सोचिए ये कितना विशाल होगा। मूल मिलावा खिलवत खाना हम कहते हैं, इतनी विशालता है उसकी कि एक कोने पे खड़े हो तो दूसरा कोना दिखाई नहीं देगा हमें, इतना विशाल है। यहाँ की दृष्टि में समाने के लिए इतने मंदिर, इतने हाथ में कहा जाता है, क्योंकि हम ले नहीं पाते इतनी विशालता। तो मेरा दिल जब इतना विशाल हो जाएगा तब जुड़ेगा हर तार उसका हर सुंदर साथ के दिल से, और पिया के दिल से पहला तार जुड़ता है और पिया के हृदय के अंगों से स्वचालित, स्वतः ऑटोमेटिक ही जुड़ जाता है, उसको जोड़ना नहीं पड़ता। तो दूध से भी उज्जवल, मिश्री से भी मीठे जल वाली जमुना जी सुंदर साथ जी, इनमें करना है हमने। ये मीठा कौन सा, मीठे वचनों में, मीठे मीठे विचारों में रोज इसका भी स्नान करना है सुंदर साथ जी, इनमें भी झीलना कर लिया कीजिए। कड़वाहट के झीलने कभी सुंदर साथ को जोड़ नहीं सकते हैं, इसलिए बहस के झीलने कभी नहीं जोड़ सकते। माया हावी होती है, हम कर बैठते हैं, पर सुंदर साथ जी जैसे जैसे मीठी ब्रह्मवाणी अंदर जाए उसका दूध से भी उज्ज्वलता और मिश्री से भी मिठास हमें महसूस होनी चाहिए। हमारे शब्दों में, हमारे वचनों में, हमारी करनी में, हमारी रहनी में, सब में वो महसूस होनी चाहिए। फिर तो जमुना जी हमारे लिए बहती हैं, नहीं तो कहनी ही कहनी है बस। हमारे, हमने ना उसको देखा है और ना देखने की तमन्ना, ना देखने की इच्छा है। इसका मतलब यदि हम चेंज नहीं होते हैं। और ये एक हीरे के बने हुए हौज कौसर ताल में भी गिर जाती हैं। बहुत सुंदर शोभाएं धनी कभी लेकर जाएंगे, जब उनका हुक्म होगा तो जरूर चलेंगे पुखराज और ताल पर भी और जमुना जी पर भी। ब्रज रास में हम थे, ये चौपाई, ये थंबनेल आज बनाया गया था सुंदर साथ जी। ब्रज रास में हम थे, बार बार श्री बीतक साहब ब्रज रास की याद क्यों दिलाती हैं? सुंदर साथ जी एक बात बताइएगा, बड़ी प्यारी बात उस दिन सुंदर साथ जी ने कही, जब हमारी चौपाइयों में, चाहे वो श्री बीतक साहब हो, चाहे वो श्री Kuljam स्वरूप साहिब की वाणी हो, श्री Taartam वाणी है, उसमें यदि श्री Krishna शब्द आया करता है, क्या हम चौपाई में Krishna शब्द को क्या हम साहिब कर दिया करते हैं? क्या हम धनी की, धनी की वाणी को चेंज कर देते हैं? तो फिर हम ऊपर लिखी हुई जो चौपाई है निजनाम श्री Krishna जी रास के पहले लिखी हुई है, उनको साहिब कैसे कर सकते हैं? यदि नीचे की चौपाइयां नहीं बदल सकते तो ऊपर की यदि बदल दी तो क्या वो अखंड पाठ अखंड रहा या हमने खंडित कर दिए? आप बहुत ध्यान दीजिएगा। और बाकी की किताबों में निजनाम श्री जी साहेब जी लिखा हुआ है, क्या हम सारी वाणी में जहां जहां साहेब आया है उनको Krishna पढ़ते हैं? नहीं सुंदर साथ जी, जैसा महामती जी ने लिखा, क्या पर्पस उनके दिल में रहा कि पिया ने पहली पांच किताबों में ऐसे और बाकी अपने अंगों में इस प्रकार लिखवाया, पहले अंगों में इस प्रकार लिखवाया, तो ये उनके दिल की गहराई की बातें हैं सुंदर साथ जी। अब धीरे धीरे हम सब जुड़ते जा रहे हैं, हमें समझ आती जा रही है। एज इट इज पढ़ना है जो महामती जी ने लिखा है, अपनी बुद्धि हमने उसमें नहीं लगानी सुंदर साथ जी, क्योंकि वो आवेशित वाणी है। आवेशित वाणी जो भी बदलेगा, चाहे वो पहली चौपाई ही क्यों ना हो, जो भी उसको बदलेगा बहुत गुनाह लगेगा। जिन, जिन अंगों में जैसा लिखा गया उसको वैसा पढ़ के देखिए, कितना आनंद आता है, कितने मिलावे का अनुभव होता है। हर सुंदर साथ के साथ कितना जुड़ाव, कितना प्रेम महसूस होता है। ब्रजरास में भी तो हम ही थे ना सुंदर साथ जी, और भी तीसरे आए इत, तीसरे में भी हम ही आए हैं। ये बार बार हमें याद दिलाते हैं, बिना पूरी पहचान के, बिना पूरी जागृति के, केवल नींद का ब्रह्मांड और फिर आधी नींद आधी जागृति के ब्रह्मांड में तुमने कितना प्रेम पाया, कितना प्रेम तुमने, तुम, तुमने मुझसे लेकर मुझसे किया, क्योंकि हमारे पास तो प्रेम कभी था ही नहीं। वो भी आधी नींद आधी जागृति और पूरी नींद में, जब पहचान भी नहीं है कि ये हैं कौन, तब तुमने इतना प्रेम किया। पूरा दिन तुम मुझ में ही लगी रहती थी, पूरा दिन तुम्हारी हर सांस से पहले Krishna आते थे। आज तुम्हें क्या हो गया, तीसरे में भी तो तुम ही आई हो। अब खेल देख पीछे फिरें, जाए लगे हम तित। ब्रज रास में हमने ही लीला की थी और इस तीसरे जागनी के ब्रह्मांड में भी हम ही आए हैं। ये बात क्यों आ रही है सुंदर साथ जी यहाँ पे, ये किनको बता रहे हैं इस चौपाई का, ये जरूर ध्यान देना। ये बातें किनसे हो रही हैं, ये रेवादास जी से चार सुकन, ये चार इंपॉर्टेंट वाले सुकन चलते हुए उन्होंने कहे हैं उनसे। तो ये कितने इंपॉर्टेंट वचन है उनके, ये कितने इंपॉर्टेंट सुकन है। निज धाम की भी याद करा दी, अक्षर धाम भी बता दिया, जमुना जी भी बता दी, तो कितने इंपॉर्टेंट होंगे। अगर चार ही वचन कहने को कहे जाएं तो उनमें ये कितने महत्व रखते हैं। निज धाम, अक्षरधाम, जमुना जी, सुंदर साथ जी, हौज कौसर और पुखराज जी, ब्रज रास कितना इंपॉर्टेंस रखता है कि उन चार सुकनों में उन्होंने ब्रज रास को भी, इसके बिना पूरा नहीं हो पाएगा सुंदर साथ जी। ब्रज रास जागनी और पहले कह दिया परमधाम, चारों का यामे भोग, ये चार ही सुकन उन्होंने कहे। चार सुकन इंपॉर्टेंट कौन से हैं? चार वचन ब्रज रास जागनी और परम धाम, ये चारों कितने इंपॉर्टेंट हैं। इनमें से दो छोड़ दीजिए ब्रज रास को, क्या रह जाएगा सुंदर साथ जी? अधूरा ही रह जाएगा हमारे पास। जब चारों का यामे भोग कहा है और यहाँ चार सुकन उन्होंने कहे, उनमें भी ब्रज रास जागनी और ऊपर की चौपाई में परम धाम की बात उन्होंने की है। ये देख लीजिए, पहले परम धाम में थे, फिर ब्रज में आए, फिर रास भी तीसरे आए इत, अब खेल देख पीछे फिरे जाए लगे हम तित। अब ये माया का खेल देखने के पश्चात हम अपने परम धाम वापस चले जाएंगे, तो इनका कोई भी सुकन हमने छोड़ना नहीं है। जो जो मेरे पिया ने अपने वाणी में लिख दिया है उसको छोड़ना नहीं है, उसको दिल में आत्मसात करना है। एक अंग के बिना भी शोभा अधूरी रह जाएगी। और सारा सुंदर साथ जब आपस में मिलकर गलबैयां डालेगा, मीठे सुकन आपस में बोलेगा सुंदर साथ जी, सोचिए अगर हम इसमें हेल्प करते हैं, इस, इस यज्ञ में आहुति डालते हैं, अगर हम इसमें सेवा करते हैं, सुंदर साथ को जोड़ने की सेवा करते हैं, तो धनी के दिल को धनी हमें सुख प्रदान करते हैं, हम उनको कितना सुख प्रदान कर देंगे इस सेवा के प्रति। आप नहीं जानते सुंदर साथ जी, इस सेवा की महिमा कितनी ज्यादा है। सुंदर साथ को जोड़ने की जो जो सेवा करेगा पिया बहुत जल्दी उनको मिल जाएंगे। अपने लिए करनी है, मैं करूंगा तो मुझे पिया जल्दी मिल जाएंगे, मेरा ही राह आसान हो जाएगी। ये सेवा करके भी तो जोड़ने की सेवा कीजिए, जहां जहां तोड़ने की बात आए पीछे हो जाइए सुंदर साथ जी, हम साथ नहीं निभाएंगे तोड़ने में, ना टूटने में, ना तोड़ने में, जुड़ने में और जोड़ने में हम सब सुंदर साथ आगे बढ़ेंगे, क्योंकि मेरी राह और आसान हो जाएगी। पिया के कदमों की आहट जो अभी धीमी सुनाई दे रही है, देखिएगा कितनी प्रखर होने लग जाएगी वो। ये बात चित्त धर के फेर आए अपने ठौर, सिर्फ ये चार सुकन सुन के आगे भी आएगा सुंदर साथ जी, बहुत सुंदर। मैंने, मुझे भगवान दास, भगवान रेवादास जी का प्रसंग हल्का सा नाम याद था मुझे इनका, पर मुझे ये नहीं पता था कि ये चार बातों में चारों को या में भोग उन्होंने समा के एक चौपाई में उतार दिया कि क्या क्या उनसे बात की है, डेढ़ चौपाई में सुंदर साथ।
पर उन्होंने कैसे उसको अपने अंदर समेट के रखा, आप देखिएगा अभी। ये बात चित्त धर के फेर आए अपने ठौर, ये बात श्री जी द्वारा कही हुई, मतलब परमहंसों द्वारा कही हुई बात, ये तो साक्षात Prannath जी हैं, सतगुरु परमहंसों के द्वारा कही हुई एक बात को भी लाइटली नहीं लेना, उसको दिल के उस गहरे कोने में रख लेना है। बार बार अकेले में, अकेले में क्या कर लेना है सुंदर साथ जी, उसका मंथन कर लेना है, उसका अकेले में कैसे, हीरा पाया गांठ गठिया, बार बार वाको क्यों खोले, मन मस्त भया, मन मस्त भया, मन मस्त भया, अब क्या बोले। किसी के सामने नहीं बोलते हैं, काहू ना कहवे और, दिल में रख ली वो बात, सोई बात दिल में रखी, काहू ना कहवे और, और किसी को बताते नहीं, पर खुद याद करते रहते हैं। बार बार पुनः अपने निवास पर आ गए, मन ही मन याद करते रहते, किसी को कहते नहीं है इस बात को। ये भगवान रेवादास जी को भी पता है। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। जैसी बिगिनर मैं सखी हूँ वैसी वैसी त्रुटियाँ करती जाती हूँ, तो साथ साथ आप सबकी मुस्कान मुझे बताती है कि आपने माफ कर दिया है। प्रणाम जी, प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी, अब चलते हैं एक विशेष कार्यक्रम की ओर।